टीवी इंडस्ट्री की ग्लैमरस एक्ट्रेस में शुमार Nia Sharma नागिन के बाद चुड़ैल बनकर स्क्रीन पर वापस लौटी हैं। सुहागन चुड़ैल नाम से शुरू हुए सीरियल में निया इस बार विलेन बनकर डरा रही हैं। वहीं इस बीच निया ने अपनी लव लाइफ को लेकर बात की। निया का कहना है कि वो ऐसा पार्टनर नहीं चाहती जो उनके साथ होते हुए भी पाँच से सात लड़कियों में इंटरेस्टेड हो। एक वेबसाइट को दिए इंटरव्यू में निया ने कहा, आज आप डेट नहीं करोगे तो वो दूसरे के पास चला जाएगा, वो नहीं डेट करेगी तो तीसरे के पास चला जाएगा। आप उसके लिए स्पेशल नहीं हो, लोग अपना लक आप पर आजमा रहे हैं। निया ने बताया कि उन्हें शादी के लिए कैसा लड़का चाहिए। वो कहती हैं, लड़का हो, जिंदा हो, अच्छा हो, एक ही जगह मुंह मारे। निया का कहना है कि वो ओल्ड स्कूल है, वो पार्टनर में लॉयल्टी चाहती हैं। वो कहती हैं कि आजकल ऐसे लड़के मिलते नहीं हैं, इसलिए वो सिंगल और खुश हैं। निया ने बताया कि उनकी मां की एक ही ख्वाहिश है जिसे वो जल्दी पूरा होते देखना चाहती हैं। वो चाहती हैं कि मैं जल्द से जल्द शादी कर लूं। उन्होंने कहा कि अगर मुझे कोई पसंद आए तो ही शादी करना, वरना मत करना। इंडियन सोसाइटी में किसी भी माँ की ऐसी सोच रखना बहुत बड़ी बात है। आप प्रेशर करके किसी की भी शादी नहीं करवा सकते। आज ज़्यादातर शादियां टूट रही हैं। आज के दौर में लड़का और लड़की समझौता नहीं करना चाहते। आज लड़कियां अपने लिए कुछ करना चाहती हैं, सक्सेसफुल बनने की ख्वाहिश रखती हैं। Nia Sharma तीन बार एशिया की सबसे सेक्सी women का खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। इस अचीवमेंट को लेकर निया दैनिक भास्कर को दिए इंटरव्यू में बताया, मेरी पूरी दुनिया ही बदल गई थी। जहां जाती थी वहां लोग मेरी तारीफ करना शुरू कर देते थे। सच कहूं तो इससे पहले मैं कभी अपने आप को खूबसूरत नहीं मानती थी, लेकिन जब सेक्सीएस्ट एशियन women का टैग मिला, मेरा कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी बढ़ गया था। इंडस्ट्री के लोगों का भी मेरे प्रति रवैया बदल गया था। मुझे लोगों की अटेंशन मिलना शुरू हो गई थी। मैं अंडर कॉन्फिडेंट से कॉन्फिडेंट लड़की बन गई थी। निया अक्सर अपने फैशन और ड्रेसिंग सेंस को लेकर लाइमलाइट में बनी रहती हैं, मगर एक वक्त ऐसा भी था जब Nia Sharma को मेकअप की जरा भी समझ नहीं थी। कई बार तो वो अपना मेकअप खराब होने पर खूब रोया करती थीं। वहीं आज निया टीवी की सबसे खूबसूरत ग्लैमरस एक्ट्रेस मानी जाती हैं।
ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप Naari के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब
फेसबुक पर लाइक।
और इंस्टा पर फॉलो करना ना भूलें।